नमस्कार, InKhabar आप देख रहे हैं, साथ आपके मैं हूं शालिनी कपूर तिवारी। अकेले लोग इस नंबर पर फ़ोन करें, एक नंबर दिया हुआ हो और इस तरह का पर्चा शायद हो सकता है कभी आपके जीवन में आपके सामने आया हो। कई बार हमने ऐसा भी देखा है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं रेलवे में और ट्रेन में बाथरूम के डिब्बे में भी कुछ इसी तरह के नंबर लोग लिख देते हैं। कुछ बदमाश होते हैं, शरारती तत्व होते हैं जो इस तरह के नंबर लिख करके किसी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं या फिर किसी को परेशान करने की कोशिश करते हैं। अखबारों में भी शायद ऐसा विज्ञापन आपने देखा होगा, लेकिन जो खबर मैं आपको बताने वाली हूँ वो हैरान करने वाली है, चौंकाने वाली है, क्योंकि इस बार ये काम, मतलब अकेले लोग दिल बहलाने के लिए इस नंबर पर फ़ोन करें और उसके साथ फ़ोन नंबर देना किसी पुरुष का किया हुआ काम नहीं है, बल्कि एक महिला का किया हुआ काम है, और वो भी अपनी एक साथी महिला से दुश्मनी निकालने के लिए। नोएडा का ये पूरा मामला है। सेक्टर 74 में केपटाउन में रहने वाली एक महिला की एक दूसरी महिला से जो उनके साथ ही काम करती थी उसके साथ रंजिश थी और ये दोनों ही एक साथ काम करती थी। जिस महिला का नंबर बांटा गया है वो एक डांस टीचर भी हैं, अपनी डांसिंग क्लासेस चलाती हैं। एक महिला के साथ उनकी दुश्मनी होती है और बदला लेने के लिए उस महिला ने सेक्टर 74 केपटाउन में रहने वाली इस महिला का नंबर एक पैम्फलेट के ऊपर छपवाया और उसमें लिख दिया कि दिल बहलाने के लिए अगर आप अकेले हैं इस नंबर पर फ़ोन करें। और हज़ारों की संख्या में पैम्फलेट आसपास का जो एरिया था पेपर वालों को दे करके बंटवा दिए। कई महीने से इस महिला को लगातार फ़ोन कॉल्स आ रहे थे, अश्लील बातें की जा रही थी फ़ोन के ऊपर और हर बार महिला रॉन्ग नंबर कह करके फ़ोन काटती थी, लेकिन इस तरह का कोई दूसरा फ़ोन कॉल उनके पास आ जाता था। बहुत परेशान थी ये महिला, समझ नहीं पा रही थी। नाम मैं यहाँ पर आपको नहीं बता रही हूँ, इन दोनों ही महिलाओं का पहचान मैं गुप्त रख रही हूँ क्योंकि अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है इस पूरे मामले के ऊपर। लेकिन एक शख्स का जब फ़ोन आया तो महिला ने पूछा कि आपको मेरा नंबर कहाँ से मिला, तो उन्होंने बताया कि सुबह अखबार आया था, अखबार में एक पैम्फलेट था जिसमें आपका नंबर दिया हुआ था और ये मैसेज लिखा हुआ था। उसके बाद उस महिला ने अखबार वाले की तलाश शुरू की। अखबार वाला पकड़ में आया, महिला ने पूछा कि आपने ये पैम्फलेट कैसे बांटे, तो उसने जो आरोपी महिला है उसकी पहचान बताई। अब सोचने वाली बात यहाँ पर यह है कि दुश्मनी के कई तरीके हैं और लोग किसी भी हद तक गिर जाते हैं, लेकिन जो कहावत शुरू से कही गई है कि एक महिला ही महिला की सबसे बड़ी दुश्मन होती है, इस केस में भी कुछ वही बात समझ में आई। जबकि एक महिला का अस्तित्व क्या है, उसकी इज्जत क्या है, ये सबसे बेहतर कोई महिला ही समझ सकती है। लेकिन सिर्फ आपसी रंजिश, बदला निकालना और इस चक्कर में किसी के साथ ऐसी घटना, ये वाकई हैरान करने वाली घटना है। वो जो महिला है अपने बच्चे के साथ इस जगह पर, इस सोसाइटी में रहती है, केप टाउन, जैसा मैंने आपको बताया।
उस बच्चे के ऊपर इसका क्या असर पड़ेगा? कहीं महिला को जितना बदनाम करने की कोशिश की गई है उससे कोई बहुत ज़्यादा बड़ा खामियाजा तो नहीं भुगतना पड़ जाएगा, क्योंकि फ़ोन नंबर मिलने के बाद हो सकता है कि कोई आपके घर का एड्रेस भी पता लगा ले। इन तमाम बातों को शायद जिस महिला ने यह काम किया है सोचा नहीं होगा, समझा नहीं होगा कि इसका परिणाम कितने दूर तक जा सकता है। और ऐसी घटनाएं अक्सर ही हमारे समाज में आती जा रही हैं और हम ये कह सकते हैं कि किस तरह से लोगों की संवेदनाएं ख़त्म हो रही हैं और मानवीय पहलू कहीं ना कहीं ख़त्म होता नज़र आ रहा है इस घटना में भी। कुछ कहना आप चाहते हैं कमेंट सेक्शन में कहिए। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।